गाइस, अगर आप इंस्टाग्राम में हमेशा रील्स अपलोड करते हैं तो इस रील्स को बनाकर ज़रूर डालें। ये रील्स इस टाइम ट्रेंडिंग में है तो आप अधिकतर trending reels को ही डाला करें। इस रील्स को कैसे एडिट करना है, आज के इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी एडिटिंग बताने वाली हूँ, तो video को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर आप हमारे channel को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो इस channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी video अपलोड होने की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप इस video को देख पाएँ। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे channel technology smart support में। Without further delay let's get started. इस रील्स की एडिटिंग के लिए हमें इस रील्स के ऑडियो को डाउनलोड करना होगा, तो हम इस रील्स को ओपन कर लेंगे और फिर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और कॉपी लिंक पर क्लिक करके इस रील्स के लिंक को यहाँ से कॉपी कर लेंगे। अगर आपके पास ये रील्स नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस रील्स का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इस रील्स के लिंक को कॉपी कर लीजिए। रील्स के लिंक को कॉपी करने के बाद हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। अब यहाँ पर Instagram reels डाउनलोडर सर्च कर लेंगे। और इस वेबसाइट को ओपन करेंगे और यहाँ पर उस लिंक को पेस्ट कर देंगे जो अभी हमने कॉपी किया है। फिर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे। और अब ये रील्स डाउनलोड हो गया है। इस रील्स की एडिटिंग के लिए हम वी एन ऐप का यूज़ करेंगे, तो आप वी एन ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। और अब हम वी एन ऐप को ओपन कर लेते हैं। अब प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर न्यू प्रोजेक्ट पर। अब यहाँ पर किसी भी एक फ़ोटो को चूज़ कर लेंगे। उसके बाद इस आइकन पर क्लिक करेंगे। ओरिजिनल पर क्लिक करके यहाँ से इसे नाइन रेशियो सिक्सटीन कर लेंगे और लास्ट में हमें ब्लैक कलर का वाटरमार्क मिलेगा। इस पर क्लिक करके इसे यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। हमें लास्ट में प्लस का आइकन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और फिर मटेरियल को ओपन करेंगे और यहाँ पर ब्लैक वाले फ़ोटो को चूज़ कर लेंगे और ये जो फ़ोटो है इसे हम डिलीट कर लेते हैं। और अब हमें यहाँ पर म्यूज़िक को ऐड करना है, तो टैप टू ऐड म्यूज़िक पर क्लिक करेंगे और फिर म्यूज़िक पर।
अब इस प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, फिर एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो पर। अभी हमने जो रील्स को डाउनलोड किया है उसे यहाँ से चूज़ कर लेंगे और फिर चूज़ पर क्लिक करेंगे और राइट के आइकन पर क्लिक कर लेंगे। अब हमारा म्यूज़िक यहाँ पर ऐड हो गया है और इस ब्लैक फ़ोटो को म्यूज़िक तक बढ़ा लेंगे इस तरह से। अब हम इस म्यूज़िक में बीट्स को लगा लेते हैं। तो इस म्यूज़िक को चूज़ करेंगे और फिर बीट्स पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें बीट्स को लगाना है, तो ये जो लाइन है इसे हमें 3.34 सेकंड पर लाना है। यहाँ पर टाइमिंग शो होगा। इस तरह से 3.34 सेकंड पर लाने के बाद इस रेड वाले आइकन पर क्लिक कर लेंगे। जब हम रेड वाले आइकन पर क्लिक कर लेंगे तो हमारा ये पहला बीट लग गया है। अब हमें इसी तरह से दूसरे बीट को लगाना है। तो इस लाइन को 6.04 सेकंड पर लाएंगे और रेड वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। तो ये हमारा दूसरा बीट लग गया है। इसी तरह से हमें तीसरे बीट को लगाना है। तीसरे बीट को 8.43 सेकंड पर लगाना है। 8.43 सेकंड पर लाने के बाद इस आइकन पर क्लिक कर लेंगे और फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब हमारे म्यूज़िक में बीट्स ऐड हो गए हैं। अब हम यहाँ पर फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो हम इस आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर वीडियोस फ़ोटोज़ पर आ जाते हैं और यहाँ पर अपने एक फ़ोटो को चूज़ कर लेंगे। उसके बाद नीचे हमें क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे नाइन रेशियो सिक्सटीन कर लेंगे। फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर इस फ़ोटो को लास्ट तक लगा लेंगे। और अब इस फ़ोटो को थोड़ा बड़ा कर लेंगे और फिर जब हम इस फ़ोटो को बीच में लाएंगे तो यहाँ पर लाइनिंग आ जाएगा चार पार्ट का। तो इस फ़ोटो को हमें पहले पार्ट में सेट करना है। तो हम इसे इस तरह से पहले पार्ट में सेट कर लेते हैं। इसे पहले पार्ट में सेट कर लेने के बाद हम म्यूज़िक में जो बीट लगाए हैं, ये जो लाइनिंग है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर अपने एक फ़ोटो को चूज़ कर लेते हैं और इसे भी लास्ट तक लगा लेंगे और फिर क्रॉप पर क्लिक करके इसे भी नाइन रेशियो सिक्सटीन कर लेंगे।
और इस फ़ोटो को दूसरे पार्ट में एडजस्ट करना है, तो हम इसे एडजस्ट कर लेते हैं। इसे एडजस्ट करने के बाद अब यहाँ पर जो दूसरा बीट लगाए हैं इस पर क्लिक कर लेंगे और फिर इस पर क्लिक करके हम एक फ़ोटो को और चूज़ कर लेते हैं और इसे भी लास्ट तक लगा लेंगे और फिर क्रॉप पर क्लिक करके इसे नाइन रेशियो सिक्सटीन कर लेंगे और इसे हमें तीसरे पार्ट में एडजस्ट करना है, तो हम इसे तीसरे पार्ट में एडजस्ट कर लेते हैं। अब हमारा जो तीसरा बीट है इस पर क्लिक कर लेंगे और फिर इस आइकन पर क्लिक करेंगे। अब हम एक और फ़ोटो को चूज़ कर लेते हैं और इसे भी लास्ट तक लगा लेंगे और फिर क्रॉप पर क्लिक करके इसे भी नाइन रेशियो सिक्सटीन कर लेंगे। अब हमें इसे चौथे पार्ट में लगाना है, तो हम इसे चौथे पार्ट में लगा लेते हैं इस तरह से। अब हम पहले फ़ोटो पर क्लिक कर लेते हैं और फिर मोशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से फेड वाले ऑप्शन को चूज़ करेंगे और यहाँ पर जो डबल क्लिक है अप्लाई टू ऑल पर क्लिक कर लेंगे। अब हमारा वीडियो बन गया है, तो हम इसे एक बार प्ले करके चेक कर लेते हैं। और जब आप इंस्टाग्राम पर वीडियो को पोस्ट करेंगे तो हमें टैग ज़रूर करिएगा, जिससे हमें भी पता चल सके कि आपने हमारी वीडियो को देखकर रील्स को एडिट किया है। हमारे इंस्टाग्राम का यूज़र नेम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है और यहाँ से इसे सेव कर लेते हैं। अब हम दिखा देते हैं कि हमारा रील्स कैसा बना है। इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से इस तरह के रील्स को एडिट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट रील्स tutorial के साथ।